Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Biography of Sarojini Naidu. ध्यान से देखिएगा एक एक line. The Nightingale of India, the Nightingale of India Sarojini Naidu was versatile genius. सबसे पहले देखिए लिखा है the Nightingale of India. Sarojini Naidu को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहा जाता था, भारत की कोकिला कहा जाता था। Sarojini Naidu was versatile genius. Sarojini Naidu एक वर्सेटाइल जीनियस थी। अब आप कहेंगे वर्सेटाइल जीनियस क्या होता है, तो वर्सेटाइल जीनियस का मतलब होता है बहुमुखी प्रतिभा के व्यक्ति, मतलब जिनके अंदर अनेक गुण हो। बहुमुखी मतलब जिनके अंदर अनेक गुण हो। जैसे <clears throat> अगर हम बात करें Sarojini Naidu की, तो ये पॉलिटिशियंस भी थी और देशभक्त भी थी, समाज सुधारक भी थी, कवि भी थी, लेखक भी थी, उपन्यासकार भी थी। तो इस प्रकार Sarojini Naidu को हम कह सकते हैं जीनियस वर्सेटाइल, यानी कि बहुमुखी प्रतिभा के धनी थी। She became the apostle of women empowerment. She became, वो हो गई या बन गई, द अपोस्टल अग्रदूत ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तिकरण का। Sarojini Naidu महिला सशक्तिकरण के अग्रदूत के रूप में जानी जाती थी। अपोस्टल का मतलब होता है अग्रदूत और वुमेन एम्पावरमेंट का मतलब होता है महिला सशक्तिकरण। फिर आगे देखिए, She was gifted with poetic talent, humanitarian touch and political sensibility. She was gifted, उनको गिफ्ट मिला था, यानी कि उपहार मिला था ईश्वर के द्वारा। विद पोइटिक टैलेंट, कौन कौन सी चीज़ें मिली थी उपहार के रूप में? पोइटिक टैलेंट मिला था, जिसको हम कह सकते हैं कविता की कला, यानी कविता करने की कला। ह्यूमैनिटेरियन टच, मानवीय दृष्टिकोण, एंड और पॉलिटिकल सेंसिबिलिटी, राजनीतिक समझ। ये तीनों चीज़ें इनको उपहार के रूप में मिली थी। पॉलिटिकल टैलेंट, कविता करने का गुण या कला, ह्यूमैनिटेरियन टच, मानवीय दृष्टिकोण एंड पॉलिटिकल सेंसिबिलिटी, राजनीतिक समझ।
आगे देखिए, she was appointed the governor of the state of Uttar Pradesh soon after Indian independence in 1947 and remained in office till death. She was appointed, उनकी नियुक्ति की गई, the governor of the state of Uttar Pradesh, Uttar Pradesh राज्य के गवर्नर के रूप में, यानी उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी। Soon after Indian independence in 1947, 1947 में स्वतंत्रता प्राप्ति के तुरंत बाद। सून आफ्टर का मतलब होता है तुरंत बाद, जैसे भारत हमारा आज़ाद हुआ उसके तुरंत बाद इनको उत्तर प्रदेश राज्य का राज्यपाल बना दिया गया, गवर्नर बना दिया गया। एंड रिमेन्ड, और रही, इन ऑफिस, कार्यकाल में, यानी अपने पद पर। इन ऑफिस का मतलब होता है पद पर, यहाँ पर ऑफिस का मतलब आप कार्यालय भी बोल सकते हैं, पद पर बोल सकते हैं। टिल डेथ, मौत तक, यानी वो अपने पद पर अपनी मौत तक रही, जब तक उनकी मृत्यु नहीं हो गई तब तक वो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल पर, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के पद पर बनी रही। फिर आगे है, she had Indian sensibility, she had Indian sensibility with the mastery over language and prosody of the West. She had Indian sensibility, उनके अंदर भारतीय समझ थी, with the mastery over language, और जो लैंग्वेज थी, भारतीय लैंग्वेज थी, उस पर उनको मास्टरी हासिल थी, यानी कमांड थी। And the prosody of the West, और जो पश्चिम की प्रोसोडी थी, कविता करने की शैली थी, उस पर भी उनको कमांड थी। प्रोसोडी का मतलब होता है शैली, या फिर आप कह सकते हैं कविता करने का गुण। वेस्ट का मतलब पश्चिम यानी यूरोप। तो जो पश्चिम की काव्यात्मक शैली थी उस पर भी उनका कमांड था, भारतीय भाषाओं पर उनका कमांड था, भारतीय समझ पर उनका कमांड था। Sarojini Naidu was born on 13 February 1879 at Hyderabad in a Bengal Brahmin family. इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था, एक <clears throat> बंगाली ब्राह्मण फैमिली में, यानी इनका परिवार जो था वो ब्राह्मण था और बंगाली था, लेकिन जन्म इनका हुआ था हैदराबाद में। कब हुआ था? 13 फरवरी 1879 में।
तेरह फरवरी अठारह सौ उन्यासी में हैदराबाद में जन्म हुआ एक ब्राह्मण बंगाली फैमिली में। Her father was Aghornath Chattopadhyay, इनके पिताजी अघोरनाथ चट्टोपाध्याय थे। And mother was Varada Sundari Devi, और इनकी माता का नाम था Varada Sundari Devi. Her parental home was Brahmagaon Bikrampur Dhaka Bengal. इनका जो पैतृक गांव था यानी पैतृक घर था वो था ब्रह्म गांव में, जो कि विक्रमपुर ढाका बंगाल में स्थित है। ढाका आज बांग्लादेश की राजधानी, तो उस समय बांग्लादेश अपने देश का हिस्सा हुआ करता था। तो बांग्लादेश, अ, में जो ढाका है वहाँ पर एक ज़िला है विक्रमपुर, और उस ज़िले में एक गांव है जिसको ब्रह्म गांव कहते हैं। तो ढाका के विक्रमपुर के ब्रह्म गांव में इनका पैतृक निवास स्थान था, यानी कि इनके पूर्वजों का घर था। Her father obtained doctorate of science from Edinburgh University. इनके जो पिता थे उन्होंने डॉक्टरेट की यानी पीएचडी की थी ऑफ साइंस विज्ञान से from Edinburgh University, Edinburgh University से, and became principal of Nizam College, and became principal और प्रिंसिपल बन गए at Nizam College in Hyderabad, Nizam College Hyderabad में। तो इनके पिताजी जो थे उन्होंने पीएचडी कर रखी थी साइंस से, और बाद में वो निज़ाम कॉलेज जो कि हैदराबाद में स्थित था वहाँ के प्रिंसिपल भी बन गए। She studied at Hyderabad, Sarojini Naidu ने अपनी पढ़ाई हैदराबाद में की। King's College London, King's College London में भी पढ़ाई की। And at Girton College Cambridge, और गर्टन कॉलेज कैम्ब्रिज में भी पढ़ाई की। तो Sarojini Naidu ने कहाँ कहाँ पढ़ाई की थी? सबसे पहले हैदराबाद में, शी स्टडीड एट हैदराबाद, उन्होंने हैदराबाद में पढ़ाई की। किंग्स कॉलेज लंदन में पढ़ाई की। And at Girton College Cambridge, Girton College Cambridge में भी पढ़ाई की। फिर है there she came in contact of Arthur Symons, Edmund Gosse and some other member of Rhymers Club.
There she came in contact of Arthur Symons, वहाँ वो संपर्क में आई। There she came in contact of, वहाँ वे संपर्क में आई, of Arthur Symons, Arthur Symons के, एडमंड गॉस, एडमंड गॉस के संपर्क में, एंड सम अदर मेंबर, और कुछ अन्य सदस्य of Rhymers club, Rhymers club के, यानी कि इंग्लैंड में जहाँ पढ़ाई करने गई थी वहाँ इनका सम, इनका संपर्क किसके, किससे किससे हुआ? आर्थर सिमंस से हुआ, एडमंड गोस से हुआ, और एक राइमर्स क्लब था इंग्लैंड में, यानी कि लेखकों का एक ग्रुप होता था, तो उस ग्रुप के कुछ मेंबर से भी, यानी कि सम अदर मेंबर से भी इनका कांटेक्ट हुआ, इनका संपर्क हुआ। फ्रॉम देम, यहाँ दा नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए देम। फ्रॉम देम उनसे, she acquired verbal and technical mastery over the use of phrase and rhythm. From them उनसे, सी एक्वायर्ड उन्होंने प्राप्त किया, यानी उन सभी लोगों से जिनसे Sarojini Naidu मिली थी लंदन में, उन सभी से Sarojini Naidu ने प्राप्त किया वर्बल एंड टेक्निकल मास्टरी, शाब्दिक और तकनीकी कमांड, ओवर द यूज प्रयोग पर, ऑफ फ्रेज, फ्रेज के एंड रिदम और लय के। तो उन सभी के कांटेक्ट में आने से इनको बहुत सारा ज्ञान प्राप्त हुआ, इनको वर्बल का ज्ञान प्राप्त हुआ। वर्बल मीन्स शाब्दिक, मास्टरी मतलब होता है कमांड या नियंत्रण, तो इनको शब्दों पर नियंत्रण प्राप्त हुआ। टेक्निकल मास्टरी मतलब तकनीकी पर इनको, अ, आप कह सकते हैं नियंत्रण प्राप्त हुआ। Over the use of phrases and rhythm, phrase के यूज़ करने में एंड रिदम और लय के यूज़ करने में, यानी कविता में दो चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, एक तो शब्दों का चयन, कैसे कब किस प्रकार के शब्दों का चयन करना है, और लय। तो इन दोनों पर इनको कमांड हो गया जब ये इंग्लैंड में इन सारे लेखकों से, इन सारे विद्वानों से मिली। फिर है she was married at the age of nineteen to, अब देखिए she was married, इनकी शादी हुई एट the age of nineteen, उन्नीस वर्ष की आयु में। जब ये उन्नीस वर्ष की हो गई तो इनकी शादी हुई। पैदाई पति गोविंद राजुलू नायडू। अभी देखिए दक्षिण भारत के नाम कुछ ऐसे ही होते हैं।
इनके पति का क्या नाम था? पैदाई, पैदाई पतु, सॉरी, पैदाई पति गोविंद राजलू नायडू, इनसे इनकी शादी हुई। एंड हैड फाइव चिल्ड्रन, और पांच बच्चे हुए। फिर देखिए, she joined freedom movement by the inspiration of Mahatma Gandhi. She joined, इन्होंने ज्वाइन कर लिया फ्रीडम मूवमेंट, स्वतंत्र आंदोलन यानी स्वतंत्रता आंदोलन जो चल रहा था उसमें भारत को आज़ाद कराने का, उसको इन्होंने ज्वाइन कर लिया, उससे जुड़ गई। By the inspiration of Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi की प्रेरणा से, यानी महात्मा गांधी से प्रेरित होकर के इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। She participated in civil disobedience movement. Civil disobedient movement का मतलब होता है जो महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन चलाया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उसी को कहते हैं civil disobedience movement. She participated, इन्होंने भाग लिया इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन में। और किसमें भाग लिया? क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन में। महात्मा गांधी जी ने ये दोनों आंदोलन चलाए थे, तो इन दोनों आंदोलनों में Sarojini Naidu ने भाग लिया। And she and was arrested, और गिरफ्तार किया गया, मेनी टाइम्स, कई बार। And spent more that twenty one months in jail, और इक्कीस वर्ष इनको जेल में गुजारना पड़ा। कहने का मतलब ये है कि Sarojini Naidu ने महात्मा गांधी से प्रेरित होकर के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया और महात्मा गांधी के द्वारा चलाए गए दो आंदोलनों में, दो आंदोलन क्या और भी उसमें जो आंदोलन चले थे उसमें इन्होंने भाग लिया था। बेसिकली यहाँ पर दो आंदोलन के बारे में बताया गया है। एक तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट <coughs> जो कि आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन है, and quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन, इसमें इन्होंने भाग लिया। एंड वॉज अरेस्टेड, और इस कारण से इनको गिरफ्तार कर लिया गया। मेनी टाइम्स, कई बार, यानी कई बार इनको गिरफ्तार किया गया। And spent more than twenty one months in jail, और लगभग इक्कीस वर्ष इनको जेल में बिताना पड़ा। She return back from London in eighteen ninety eight, अठारह सौ अट्ठानबे में ये लंदन से इंडिया वापस लौटी। एंड the verses flew, और वर्सेस का मतलब होता है कविताएं, एंड और the verses कविताएं, फ्लू आउट निकलने लगी, फ्रॉम हर पेन, इनके पेन से यानी इनकी कलम से कविताएं निकलने लगी, like the ripples of Ganga, Ganga के लहरों की तरह।
जैसे गंगा से लहरें निकलती हैं वैसे ही इनके पेन से कविताएं निकलने लगी जब ये इंडिया जब ये इंडिया वापस लौटी अठारह सौ अट्ठानबे में। तो इतना आपको समझ में आ गया। फिर आगे देखिए, the golden threshold her first collection of poems, यहाँ पोएम्स होगा, of poems was published in 1905 and she was applauded by many newspapers. The Golden Threshold ये कविता संग्रह का नाम है। Her first collection of poems, इनकी कविताओं का पहला संग्रह था। इनकी कविताओं का पहला संग्रह क्या था? The golden threshold was published, जो प्रकाशित हुआ इन 1905, 1905 में। कब प्रकाशित हुआ द गोल्डन थ्रेशोल्ड? 1905 में। एंड शी वॉज अप्लॉडेड, और इनकी तारीफ की गई, इनकी प्रशंसा की गई बाय मेनी न्यूज़पेपर्स, बहुत सारे समाचार पत्रों के द्वारा। Sarojini Naidu की बहुत सारे समाचार पत्रों में प्रशंसा की गई। तो ये पहला हो गया। The second volume of poems, कविताओं का जो दूसरा संग्रह था, वॉल्यूम का मतलब भी होता है संग्रह, तो कविताओं का जो दूसरा संग्रह था उसका क्या नाम था? The bird of time, bird of time was published in 1912, 1912, 1912 में पब्लिश किया गया। कविताओं का जो दूसरा संग्रह था जिसको हम द बर्ड ऑफ टाइम कहते हैं वो 1912 में पब्लिश किया गया। In her foreword to the book, book के प्रथम पृष्ठ पर, फॉरवर्ड का मतलब होता है जो पहला पृष्ठ होता है उस पर, she compared it with the first, इन्होंने इसकी तुलना की है फर्स्ट वॉल्यूम से, यानी कि जो दूसरा वाला वॉल्यूम है उसके प्रथम पृष्ठ पर Sarojini Naidu ने लिखा है, यानी कि तुलना की है अपने फर्स्ट वॉल्यूम से, एंड सेड, और कहा है, इट हैज़ ग्रेवर म्यूजिक, इसमें अधिक गंभीर संगीत है, यानी दूसरे वाले में अधिक गंभीर संगीत है, बिकॉज क्योंकि it has more philosophical lyrics, इसमें अधिक दार्शनिक कविताएं हैं, related to life and death, मौत और ज़िंदगी से संबंधित, यानी जीवन और मृत्यु से संबंधित, एंड जॉय एंड सॉरो, सुख और दुख से संबंधित। तो बस ये जानिए कि इनका जो पहला कलेक्शन ऑफ पोएम्स है द गोल्डन थ्रेशोल्ड, वो 1905 में पब्लिश हुआ, और जो दूसरा है द बर्ड ऑफ टाइम वो 1912 में पब्लिश हुआ।
The broken wing was published in 1917। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको पहले बता दूँ कि यहाँ पर कुछ स्पेलिंग होगी जो मिस्टेक है, कुछ वर्ड थोड़े से मिसप्रिंट हो गए हैं, उसको मैं आपको बता दूंगा, वो वर्ड आप सुधार लीजिएगा। एक दो वर्ड हैं, ज़्यादा नहीं। तो मैं बात कर रहा था the broken wing was published in 1917, यानी इनके कविताओं का एक और संग्रह है जिसको कहते हैं the broken wing, ये 1917 में पब्लिश हुआ और इसमें भी बहुत सारी कविताएं थीं, जैसे it has the lotus, इसमें एक कविता है जिसका नाम है लोटस, एड्रेस टू महात्मा गांधी, जो कि महात्मा गांधी को एड्रेस किया गया है, यानी महात्मा गांधी से संबंधित एक कविता है लोटस। फिर देखिए the temple a pilgrimage of love, एक और क-, एक और कविता है। ये जो कविताओं का संग्रह है इसमें एक तो लोटस है जो महात्मा गांधी से संबंधित है, एक और कविता है a temple a pilgrimage of love, the temple a pilgrimage of love नाम की एक कविता है, a trilogy of lyric sequences, जो कि ट्रायोलॉजी है, कविताओं की ट्रायोलॉजी यानी तीन पार्टों में विभाजित है। ट्रायोलॉजी का मतलब होता है तीन भागों वाला, लिरिक्स का मतलब होता है कविता, सीक्वेंसेस का मतलब होता है क्रम, यानी क्रम से इसमें तीन कविताएं हैं। ईच ऑफ एट लाइंस, उनमें से प्रत्येक पोएम्स एट लाइंस की है, यहाँ एट लाइंस होना चाहिए। तो जो the temple a pilgrimage of love poem है इसके तीन भाग हैं और प्रत्येक भाग आठ आठ लाइन का है। अब देखिए यहाँ पर मिस्टेक है, यहाँ फीदर होना चाहिए, फीदर, फीचर नहीं, फी, यहाँ तक तो सही है, फिर T H E R feather, बस यही मिस्टेक है। The feather of down published, यहाँ देखिए पब्लिक नहीं पब्लिश्ड, पोस्टह्यूमसली, यानी कि जो फीदर ऑफ डाउन है वो पोस्टह्यूमसली पब्लिश्ड हुआ। पोस्टह्यूमसली का मतलब होता है मृत्यु उपरांत, जब Sarojini Naidu की मृत्यु हो गई उसके बाद इनकी कविताओं का एक संग्रह है the feather of down, ये पब्लिश हुआ। तो दो चीज़ें यहाँ पर सुधार लीजिए, इसको फीदर कर लीजिए, इसको पब्लिश्ड कर लीजिए, बाकी और कहीं गलती आपको नज़र नहीं आएगी। She played the active role in politics, राजनीति में भी इन्होंने सक्रिय भागीदारी निभाई।
In 1925 she was elected the president of Indian National Congress. 1925 में इनको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। She was first women president. She was first women president, वो पहली भारतीय अध्यक्ष थी, सॉरी पहली महिला अध्यक्ष थी। मतलब इनके पहले कोई भी महिला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष नहीं बनी थी। तो ये पहली भारतीय, भारतीय हम नहीं कहेंगे यहाँ पर, हम कहेंगे ये पहली महिला अध्यक्ष थी। अगर हम भारतीय भी कहें तो भी सही रहेगा, क्योंकि ये भारतीय भी थी और महिला भी थी। तो पहली भारतीय महिला अध्यक्ष Sarojini Naidu. She accompanied Mahatma Gandhi, ये महात्मा गांधी के साथ गईं टू पार्टिसिपेट, भाग लेने, in the round table conference in 1931। 1931 में गोल मेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का मतलब होता है गोल मेज सम्मेलन। तो 1931 में महात्मा गांधी जी के साथ गोल मेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए ये लंदन गई, क्योंकि लंदन में ही इसका आयोजन होता था। She also presided, she also presided over East African and Indian Congress 1929 session in South Africa. 1929 में साउथ अफ्रीका में इन्होंने East African and Indian Congress की अध्यक्षता भी की। वहाँ पर अफ्रीका में एक संघ था जिसको बोलते हैं ईस्ट, जैसे अपने यहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, इंडियन नेशनल कांग्रेस है, ऐसे ही अफ्रीका में उस समय एक संघ था East African and Indian Congress. तो 1929 में Sarojini Naidu ने उसकी भी अध्यक्षता की थी, जो कि साउथ अफ्रीका में था। She also travelled in different regions in India. ये भारत के विभिन्न भागों में, विभिन्न क्षेत्रों में यात्राएँ भी करती हैं, यानी इन्होंने कई क्षेत्रों में, कई इलाकों में दौरा किया, यात्राएँ की। डिलीवरिंग लेक्चर्स, और इन्होंने अपने लेक्चर्स दिए ऑन सोशल वेलफेयर, सामाजिक कल्याण पर, एंड इमांसिपेशन ऑफ वुमेन, और महिला मुक्ति पर। इमांसिपेशन का मतलब होता है मुक्ति। तो इन्होंने मतलब कि महिलाओं को स्वतंत्र किया जाए, उन्हें किसी बंधन में ना बांधा जाए, उन्हें भी खुलकर जीने का अधिकार हो, ऐसी बात इन्होंने कही। तो महिला मुक्ति और सामाजिक कल्याण पर एंड नेशनलिज्म और राष्ट्रवाद पर इन्होंने अनेक लेक्चर्स दिए भारत के विभिन्न भागों में जाकर के। She also help to establish Indian women's association, इन्होंने भारतीय महिला संघ को बनाने में यानी उसको इस्टेब्लिश करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। शी आल्सो हेल्प्ड, इन्होंने मदद भी की, टू इस्टेब्लिश, स्थापित करने में इंडियन वुमेन्स एसोसिएशन, भारतीय महिला संघ। दस इस प्रकार शी वर्कड कंटिन्यूसली, इन्होंने लगातार काम किया for the riddance of India from slavery and orthodoxial views. For the riddance of India, India को छुटकारा दिलाने के लिए, फ्रॉम द स्लेवरी, गुलामी से, एंड ऑर्थोडॉक्सियल व्यूज़, और रूढ़वादी दृष्टिकोण से, यानी जो हमारे यहाँ रूढ़वादी दृष्टिकोण था भारतीयों का और जो गुलामी थी उसको, या आप कह सकते हैं उनसे भारतीयों को मुक्त कराने के लिए इन्होंने लगातार काम किया। She passed away on second March 1949 due to cardiac arrest. Cardiac arrest का मतलब हार्ट अटैक आप बोल सकते हैं इसको, दिल का दौरा। तो इस कारण इनकी मृत्यु हो गई दिल का दौरा पड़ने से 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो ये मैंने आपको आज बताया Sarojini Naidu की Biography के बारे में, और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। हालांकि एक दो जगह टाइपिंग मिस्टेक थी, वर्ड थोड़े गलत लिख गए थे, मिसप्रिंट हो गए थे, तो वो मैंने आपको बता ही दिया। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।